नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Ranchi बंद का दिखा असर, जगह जगह पर पुलिस तैनात। राजधानी Ranchi में बंद का असर देखने को मिला। आदिवासी संगठनों के लोग Ranchi की सड़कों पर उतरकर बंद कराने में जुट गए थे। विभिन्न आदिवासी संगठनों के लोग सरना झंडा के अपमान के विरोध में सड़क पर उतरकर आवागमन बाधित किए। वहीं Ranchi के बिरसा चौक पर बंद समर्थकों ने रोड को जाम किया और टायर जलाकर आवागमन को पूरी तरह से ब्लॉक कराया, जिससे स्कूल कॉलेज की बसें प्रभावित रही। फिलहाल बिरसा चौक, हरमू बाईपास रोड, करमटोली चौक और अल्बर्ट एका चौक पर स्थिति सामान्य हो गई है। बता दें कि बिरसा चौक बाईपास रोड डीपीएस के पास सड़क को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया गया था। विभिन्न आदिवासी संगठन के लोग सड़क पर उतरकर विरोध कर रहे थे, जिसके कारण डीपीएस स्कूल सहित कई स्कूल और ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। वाहनों से सफर करने वाले लोगों को भी काफ़ी परेशानी उठानी पड़ी है। छात्रों का आंदोलन स्थगित, 19 अप्रैल को Jharkhand बंद। Jharkhand में नियोजन नीति के विरोध में छात्रों का Jharkhand बंद अब 10 अप्रैल के बजाय 19 अप्रैल को होगा। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन की वजह से फिलहाल इस आंदोलन को टालने का छात्रों ने निर्णय किया है। नियोजन नीति को लेकर 10 अप्रैल को होने वाले Jharkhand बंद स्थगित कर दिया गया है। राजधानी के मोराबादी मैदान में छात्रों ने आंदोलन स्थगित करने की घोषणा करते हुए कहा है कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को असमय निधन से Jharkhand के मूलवासी छात्र शोकाकुल हैं। जगरनाथ महतो एक ऐसे नेता थे जो 1932 खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति के पक्षधर थे। उनके सम्मान में 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव और 10 अप्रैल का Jharkhand बंद स्थगित करते हुए 17 अप्रैल से आंदोलन शुरू करने का निर्णय लिया गया। इसके साथ ही वो 19 अप्रैल को Jharkhand बंद कर छात्र राज्य सरकार के 60-40 नियोजन नीति का विरोध करेंगे। आदिवासी संगठनों के बंद का असर। शनिवार सुबह से ही Ranchi में बंद का व्यापक असर देखा जा रहा है। आदिवासी संगठन के लोग सड़क पर उतर कर दुकानें बंद करा रहे हैं। आदिवासी संगठनों के बुलाए बंद के कारण सड़क जाम हो गए हैं। शनिवार सुबह से ही Ranchi बंद का असर नजर आ रहा है। राजधानी के कई चौक और चौराहों पर आदिवासी संगठन के लोग नजर आ रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने रोड जाम कर आवागमन बाधित कर दिया है। बता दें कि सरना झंडा के अपमान के विरोध में विभिन्न आदिवासी संगठनों ने Ranchi बंद का आह्वान किया है, जिसका व्यापक असर देखा जा रहा है। Jharkhand पाहन महासंघ और अन्य आदिवासी संगठनों द्वारा 8 अप्रैल को प्रस्तावित बंद को लेकर संगठन के लोग सड़क पर उतर रहे हैं, जिस वजह से राजधानी में सुबह से खुली दुकानों को उनके द्वारा बंद कराया जा रहा है। कुर्मी आंदोलन का असर, कई ट्रेनें रद्द। कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने की मांग के समर्थन में कुर्मियों का आंदोलन जारी है। आंदोलनकारियों ने हावड़ा मुंबई रेल मार्ग और हाईवे को पूरी तरह से जाम कर दिया है।
इसी वजह से इस रूट पर ट्रेन सेवा पूरी तरह से ठप हो गई है। कुर्मियों के आंदोलन का असर Jharkhand की रेल सेवा पर भी देखी जा रही है। Ranchi रेल मंडल से चलने वाली कई ट्रेनों को रद्द किया गया है। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे Ranchi मंडल की ओर से शनिवार को बताया गया कि कम से कम 4 ट्रेनों को रद्द कर दिया गया। इसमें Barauni Coimbatore special train, Bokaro steel city Asansol MEMU passenger special train, Asansol Ranchi MEMU passenger special train और Ranchi Asansol MEMU passenger special train को 8 अप्रैल को रद्द कर दिया गया है। Jharkhand में 203 किलोमीटर बनेगा Varanasi Kolkata expressway. Varanasi Kolkata via Ranchi 6 lane expressway का Jharkhand की सीमा में निर्माण के लिए एजेंसियों का चयन कर लिया गया है। करीब 610 किलोमीटर लंबा यह एक्सप्रेसवे Jharkhand की सीमा में 203 किलोमीटर का होगा। इस हिस्से को 6 खंड में विभाजित करके बनाया जाएगा। औपचारिकताओं को पूरा करते हुए जल्द काम शुरू कराने का लक्ष्य रखा गया है। निर्माण की गति को तेज रखने के लिए रामगढ़ में डेडिकेटेड कार्यालय भी स्थापित किया गया। इस एक्सप्रेसवे के बनने से उत्तर प्रदेश, बिहार, Jharkhand और पश्चिम बंगाल के बीच हाई स्पीड की नई कनेक्टिविटी मिलेगी। यात्रा का समय भी काफ़ी कम हो जाएगा। Jharkhand में इस एक्सप्रेसवे के 203 किलोमीटर हिस्से को बनने में करीब 8,000 करोड़ रुपए की लागत आंकी गई है। खेसारी लाल यादव के कार्यक्रम में पत्थरबाजी। Jharkhand में भोजपुरी फिल्म स्टार खेसारी लाल यादव के कार्यक्रम में पत्थरबाजी हो गई है। फिल्म स्टार इतने नाराज हुए कि कार्यक्रम को बीच में ही छोड़कर चले गए। मामला पलामू जिले में Jharkhand बिहार की सीमा पर स्थित नौडीहा बाजार प्रखंड के करकट्टा का है। भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव के कार्यक्रम में भीड़ से किसी ने पत्थर चला दिया, जिससे एक महिला डांसर का सिर फट गया। पुलिस के 2 जवान भी चोटिल हो गए। Jharkhand के पलामू जिले में हुए इस घटना के बाद कार्यक्रम को बीच में ही रोकना पड़ा। वहीं खेसारी लाल यादव भी नाराज हो गए। उन्होंने लोगों को खूब खरी खोटी सुनाया। कहा, हम पिक्चर बनाकर अच्छा पैसा कमा लेते हैं, हमें स्टेज प्रोग्राम करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन लोगों का प्यार देखने में इस तरह के प्रोग्राम करता हूं। Ranchi समेत कई जिलों में 9 अप्रैल को बारिश। Jharkhand के तापमान में अगले 5 दिनों तक कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम केंद्र Ranchi ने इसका पूर्वानुमान किया है। हालांकि 9 अप्रैल को राज्य के कई जिलों में बारिश का अनुमान है। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 9 अप्रैल को राज्य के मध्य और पूर्वी हिस्से में बारिश हो सकती है। गर्जन और वज्रपात का भी पूर्वानुमान किया गया है। इसके बाद मौसम शुष्क हो जाएगा। वहीं 8 अप्रैल को राजधानी और आसपास के इलाकों में आकाश में बादल छाए रहेंगे। इससे लोगों को फिलहाल गर्मी से राहत रहेगी। मौसम केंद्र ने बताया है कि 10 अप्रैल से 13 अप्रैल तक आसमान मुख्यतः साफ और मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विभाग की ओर से जारी पूर्वानुमान के मुताबिक 9 अप्रैल को होने वाली बारिश काफ़ी हल्के दर्जे की होगी।
गोला में उग्रवादियों ने फूके जेसीबी ट्रैक्टर समेत 5 वाहन। रामगढ़ के गोला थाना क्षेत्र में उग्रवादियों का तांडव देखने को मिला, जहां उग्रवादियों ने पुल निर्माण कार्य में लगे 2 जेसीबी और 3 ट्रैक्टर को फूंक दिया। इतना ही नहीं, 4 मजदूरों की जमकर पिटाई भी की और एक कमरे में आग लगा दी गई। घटना शुक्रवार देर रात करीब 9 बजे की है। उग्रवादियों ने जिस कमरे में आग लगाई है उसमें कुछ पैसे और जरूरी कागजात जलने की बात कही जा रही है। सूत्रों के मुताबिक यह मामला लेवी से जुड़ा हो सकता है। बताया जा रहा है कि यहाँ वर्चस्व कायम को लेकर इस घटना को अंजाम दिया गया। लेवी नहीं मिलने पर उग्रवादियों ने यह कार्रवाई की है। कुर्मी आंदोलन की वजह से 316 ट्रेनें रद्द। पश्चिम बंगाल में बुधवार 5 अप्रैल 2023 से शुरू हुआ कुर्मी आंदोलन शनिवार को भी जारी है। पटरियों पर बैठे कुर्मी समाज के प्रदर्शनकारियों के कारण दक्षिण पूर्व रेलवे को अब तक 316 ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है। इतनी बड़ी संख्या में ट्रेनों के रद्द होने से दक्षिण पूर्वी रेलवे को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ। अकेले खड़गपुर मंडल को 25 करोड़ रुपए का नुकसान होने की बात कही जा रही है। इस दौरान हजारों यात्री अपने गंतव्य स्टेशनों पर जा नहीं पा रहे। लोग जहां तहां स्टेशनों में फंसे हैं। शुक्रवार को दक्षिण पूर्व की 71 ट्रेनों को रद्द करना पड़ा था, जबकि 8 अप्रैल को 72 ट्रेनों को रद्द कर दिया गया। इसमें लंबी दूरी की ट्रेनों के साथ लोकल ट्रेन भी हैं। कई ट्रेनों को परिवर्तित मार्ग से चलाया जा रहा है। सरायकेला में हाथी ने ग्रामीण को मार डाला। सरायकेला खरसावां जिला के चौका थाना क्षेत्र अंतर्गत बलीडीह गांव में जंगली हाथी ने हमला कर दिया। इस हमले में एक ग्रामीण की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि हाथी अपने झुंड से बिछड़ गया है। झुंड से बिछड़ने आक्रोशित हाथी ने 52 वर्षीय रहीना मुंडा को पटक पटक कर मार डाला। घटना शनिवार सुबह की है। जानकारी के अनुसार रहीना मुंडा शौच के लिए अपने घर से आधा किलोमीटर दूर बलीडीह के स्वर्ण रेखा नदी की तरफ गया था, जहां झुंड से बिछड़े हाथी ने उसे अपनी चपेट में ले लिया और मौके पर ही उसकी मौत हो गई। लोहरदगा में पीएलएफआई का तांडव। Jharkhand की राजधानी Ranchi से सटे लोहरदगा जिले के कुडू में पीएलएफआई के उग्रवादियों ने जमकर तांडव मचाया। लेवी के लिए पीएलएफआई के सदस्यों ने कुडू थाना क्षेत्र के मकादू टोंगरी में स्थित खदान और क्रशर प्लांट में आगजनी और बमबाजी की है। बताया जा रहा है कि उग्रवादियों ने 2 बम फोड़े हैं, जिसमें माइंस और क्रशर प्लांट में काम करने वाले लोगों के साथ साथ आसपास के लोग में दहशत है। बता दें, कुडू थाना क्षेत्र के मकादू टोंगरी में स्थित Balaji stone trading works limited के माइंस तथा क्रेशर प्लांट में पीएलएफआई उग्रवादियों ने लेवी के लिए जमकर उत्पात मचाया। एक पोकलेन और एक साउंडलेस जनरेटर को फूंक दिया है। पोकलेन ऑपरेटर के साथ मारपीट की दहशत फैलाने के उद्देश्य से 2 बम विस्फोट भी किए हैं।
साल भर में मॉब लिंचिंग से 10 लोगों की हत्या। कानून आने के बाद भी Jharkhand में मॉब लिंचिंग की घटनाएं नहीं रुक रही है। एक साल में राज्य के अलग अलग जिलों में 10 लोगों की बेरहमी से पीट पीट कर हत्या कर दी गई। गौरतलब है कि Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र 21 दिसंबर 2021 में मॉब लिंचिंग कानून पास किया गया है। विधानसभा में भीड़ हिंसा रोकथाम और मॉब लिंचिंग विधेयक 2021 को ध्वनि मत से पारित करा दिया गया था। 4 जनवरी 2022 को सिमडेगा के कोलेबिरा थाना क्षेत्र के बेसरा जारा में भीड़ ने संजू प्रधान नाम के शख्स को पहले पीट पीट कर अधमरा कर दिया और फिर जिंदा जला दिया था। वहीं 11 जनवरी 2022 गिरिडीह के तीसरी प्रखंड के सलगाडीह गांव में एक युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। वहीं 19 जनवरी 2022 को dumka के हंसडीहा थाना क्षेत्र के धनवे गांव में पीडीएस डीलर को पीट कर मार डाला था। वहीं 3 अक्टूबर 2022 को गुमला के जारी थाना क्षेत्र के तिगरा गांव में 32 वर्षीय एजाज खान की उग्र भीड़ ने पीट पीट कर हत्या कर दी। वहीं 6 अक्टूबर 2022 को बोकारो के महुआ डांड थाना क्षेत्र अंतर्गत अधैया गांव में भीड़ ने 45 वर्षीय इमरान अंसारी को पीट पीट कर हत्या कर दिया था। वहीं 16 अक्टूबर 2022 को भी ऐसे ही घटना घटी थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.